Good morning all of you बच्चों, आज हम करेंगे आपकी हिंदी सुरभि की बुक का लेसन नंबर सेवनटीन बोल अनमोल। इस लेसन में दोहे दिए गए हैं जो कि रहीम दास जी के द्वारा लिखे गए हैं। फर्स्ट देखो क्या है, ऐसी बाणी बोलिए मन का आपा खोए, ओरन को शीतल करे आप हो शीतल होए। इसमें रहीम दास जी कहते हैं बच्चों कि हमें मीठा बोलना चाहिए, सभी के साथ प्यार से बो, बोलना चाहिए और मधुर वाणी बोलनी चाहिए। मीठा बोलने से क्या होता है बच्चों, सामने वाले को भी सुनने में अच्छा लगता है और मीठा बोलने से हमें अपने आप को भी बहुत अच्छा लगता है, सुख पहुंचता है। ऐसी वाणी बोलो जिसे दूसरे के मन को भी सुख पहुंचे और हमें भी आनंद का अनुभव हो। सेकंड दोहा देखो, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करेगा कब। इसमें रहीम दास जी कहते हैं कि जो काम हमें कल करना है उसे आज ही कर लेना चाहिए। क्यों? पता नहीं कि कल क्या हो जाए, पता नहीं हमारे पास समय हो या ना हो, पता नहीं कल कुछ ऐसा घटित हो जाए कि वो काम हम कर ही ना पाएँ, तो हम छोड़ा हुआ काम अपना कब करेंगे। इसलिए हमें जो भी काम करना है वो आज और अभी कर लेना चाहिए। थर्ड पैरा देखो, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। पंथी होता है बच्चों यात्री, पथिक, यात्रा करने वाला। कहते हैं कि जो खजूर का पेड़ होता है ना बच्चों, वो बहुत ऊंचा होता है, उसके वृक्ष के नीचे कोई भी यात्री छाया में नहीं बैठ सकता और उसके फलों, उसके जो फल होते हैं वो भी बहुत ऊंचाई पर लगते हैं, तो हर कोई उसे नहीं तोड़ सकता। तो कहते हैं कि बड़ा होने का भी कोई लाभ नहीं है। अब खजूर का पेड़ इतना बड़ा है, ना तो उसकी कोई छाया में बैठ सकता है, ना ही उसको कोई फलों को तोड़ सकता है, तो फिर ऐसा बड़ा होने से भी कोई फ़ायदा नहीं है। नेक्स्ट देखो, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। जड़मति होता है बच्चों मूर्ख, सुजान होता है सज्जन व्यक्ति। जड़मति होता है मूर्ख, सुजान होता है सज्जन। फिर है रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। निशान होता है बच्चों निशान। कहते हैं कि अगर हम कोई काम के लिए निरंतर अभ्यास करते रहें, एक ही काम को हम बार बार करते रहें, तो कोई भी मूर्ख व्यक्ति सज्जन बन सकता है, बुद्धिमान बन सकता है। रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। जैसे हम कुएं से पानी निकालते हैं बच्चों, तो कुएं की जो मुंडेर होती है, ऊपर जो दीवार होती है कुएं की, बार बार रस्सी ऊपर से नीचे आती है और ऊपर आती है, ऊपर खींचते हैं तो उस पर निशान पड़ जाते हैं, निशान पड़ जाते हैं ना। इसलिए कहते हैं कि हमेशा अभ्यास करते रहने से, निरंतर लगातार जो व्यक्ति अभ्यास करता है तो कोई भी अपनी मंजिल को पा सकता है, मूर्ख व्यक्ति भी बुद्धिमान बन सकता है। विद्या धन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो पंखे की पौन। पौन होता है बच्चों पवन, हवा। उद्यम होता है परिश्रम, फर्स्ट लाइन में है ना, विद्या धन उद्यम बिना कहू जो पावे कौन। कहते हैं बिना परिश्रम के ना तो धन को प्राप्त किया जा सकता है और ना ही विद्या को। अगर तुम पढ़ने के लिए टाइम नहीं दोगे बच्चों तो क्या तुम्हें लर्न हो जाएगा? नहीं होगा ना। तो पढ़ने के लिए, धन कमाने के लिए परिश्रम करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। जिस तरह पंखे को अगर आप हाथ से हिलाएंगे नहीं, जो हाथ से आप पंखा करके हवा करते हैं ना, उसके बारे में बात हो रही है। अगर हम पंखे को हिलाएंगे नहीं तो हमें हवा नहीं आएगी, नहीं आएगी ना। तो उसी प्रकार हमें बिना मेहनत के, बिना परिश्रम के विद्या और धन की प्राप्ति नहीं हो सकती। नेक्स्ट देखो, तरुवर फल नहीं खात है। तरुवर होता है बच्चों पेड़ या फिर वृक्ष। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान। कहीं रहीम पर काज हित, संपत्ति सच ही सुजान। सुजन होता है बच्चों सज्जन व्यक्ति, सुजान भी होता है सज्जन, ठीक है। कहता है कि जिस प्रकार वृक्ष अपने फल नहीं खाता, वृक्ष कभी भी अपने फल नहीं खाता, सरवर पियत न पान, सरोवर होता है वो अपना पानी कभी भी नहीं पीता। इसी प्रकार जो एक सज्जन व्यक्ति होता है बच्चों, वो अपना जो धन को इकट्ठा करता है वो अपने लिए नहीं करता, बल्कि परहित के लिए करता है, ठीक है, दूसरे लोगों की सहायता के लिए करता है। आगे है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोरो चटकाए, तोड़े से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। जुड़े मतलब होता है जुड़ना। कहते हैं कि जो ये प्रेम रूपी नाता है बच्चों, इसे नहीं तोड़ना चाहिए। जब ये एक बार टूट जाता है तो उसमें गांठ पड़ जाती है, इसलिए इसे हमेशा संभाल के रखना चाहिए। प्रेम रूपी धागे को नहीं तोड़ना चाहिए। जो हमारे रिश्ते हैं इनको नहीं तोड़ना चाहिए। टूटे सुजन मनाइए, सुजन होता है बच्चों सज्जन व्यक्ति। जो टूटे सो बार, रहीमन फिरी फिरी पोइए, पोए होता है किसी माला में मोती को पिरोना, पोइए। टूटे मुक्ता हार, मुक्ता हार होता है मोतियों की माला। कहते हैं कि कोई सज्जन व्यक्ति है, हमारा कोई मित्र है, बहुत अच्छा है, आप जानते हो कि वो सज्जन व्यक्ति है, बहुत हेल्पफुल है, अगर वो हमारे से रूठ जाता है तो उसे मनाना चाहिए, चाहे एक बार मनाना पड़े, चाहे सौ बार मनाना चाहिए, उसे बार बार मनाना चाहिए। क्योंकि मान लो हमारे पास कोई मोतियों की माला है, वो टूट जाती है, तो क्या हम मोतियाँ फेंक देते हैं? नहीं फेंकते हैं ना, क्योंकि वो बहुत कीमती होती हैं, उसे हम दोबारा धागे में डालकर पिरो देते हैं। तो इसी तरह सज्जन व्यक्ति को भी चाहे सौ बार मनाना पड़े, उसे मना लेना चाहिए। आगे देखो, अपनी पहुँच विचार के करतब करिए दौर, तेते पाव पसारिए जेती लंबी सोर। तेते होता है बच्चों जितने, ठीक है, उतने उतने पाँव पसारिए, ठीक है। कहते हैं कि जितनी हमारे अंदर कार्य करने की क्षमता है तो हमें उतना ही कार्य करना चाहिए। कई बार कहते हैं कि जितनी हमारे पास चादर है उतने ही पैर पसारो। अगर हमारे पास चादर तो छोटी है और पाँव वहाँ पर दूर तक ले जाएँ तो क्या हो जाएगा? पाँव जो पाँव है हमारी चादर से बाहर हो जाएँगे। तो कहते हैं कि काम अपनी समर्थ्य शक्ति के अनुसार जितना हम कर सकते हैं उतना ही करना चाहिए। लास्ट देखो, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डार, जहाँ काम आवे सुई कहाँ करे तरवार। कहते कि बड़े को देखकर छोटे को ना अनदेखा नहीं करना चाहिए, उसे उतना ही कहते कि कोई काम ऐसा नहीं है कि जो जैसे लघु रहीमत देखन बड़े, इनको कहते हैं कि बड़े को देख के छोटे को अनदेखा नहीं करना चाहिए। मान लो कोई सुई है, वो सीलने का काम करती है, तो क्या वहाँ पे कोई काम तलवार कर सकती है? नहीं कर सकती ना। जहाँ पे छोटी चीज़ काम आनी है वहाँ पे तो छोटी ही चीज़ आएगी, इसलिए बड़ी चीज़ को देख के छोटे को अनदेखा नहीं करना चाहिए बच्चों। अब आप सभी ने इसके जो वर्ड मीनिंग है वो फेयर नोटबुक में लिखने भी हैं बच्चों और राइट लर्न भी करने हैं। Thank you.